Hi everyone, welcome back to this channel. ये है O2IAS Academy, मेरा नाम है कृतिका और यहाँ पर हम लोग हिमाचल के करंट अफेयर्स कवर करते हैं, वीकली कवर करते हैं, लेकिन सिंस स्टेट का न्यूज़ है कभी-कभी बहुत सारा नहीं होता है तो जो है दो वीक साथ में भी कर लेते हैं। आज हम लोग फेब का पहले पंद्रह दिन के जितने भी करंट अफेयर्स रहे हैं वो देखने वाले हैं। इनफैक्ट इसमें साथ में आपका स्टैटिक पोर्शन जो है वो भी कवर हो जाता है, एज वेल एज जो डायनेमिक चल रहा है वो तो होता ही है। प्री मेंस दोनों पर्सपेक्टिव से इसको कवर किया जाता है, एज वेल एज सिंस आपका आने वाला महीना जो है वो एक्टिव होने वाला है क्योंकि मार्च में इकोनॉमिक सर्वे आएगा, बजट आएगा, वो भी हम लोग देखने वाले हैं। सो उसके लिए भी ज़रूर जो है अभी तैयार रहिएगा अगर आप आने वाला एग्जाम जो है देने वाले हैं। हिमाचल में होने वाले किसी भी एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, और आने वाले टाइम में आप कोई भी video जो है वो मिस ना करें, उसी के लिए do hit the bell icon and subscribe. अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है if you feel like searching, और इसमें जो है आपको साथ में एक पूरा पिछले एक साल के करंट अफेयर्स कंपाइल करके भी मिल जाएंगे। कहाँ पर ये पीडीएफ्स अवेलेबल है तो ये आपको मिलते हैं हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जब भी आप डाउनलोड करेंगे तो एक कोर्स मिलेगा H S test series 2023, इसी के फ्री रिसोर्सेज फोल्डर में आपको करंट अफेयर्स मिलेंगे। वहाँ पे जनवरी फरवरी ऐसे करके फोल्डर्स बने हैं, सो उसको जो है वहाँ से आप रिवाइज कर सकते हैं। एज वेल एज जो टेस्ट सीरीज है वो भी ज़रूर चेक कीजिए अगर आने वाला एच एस आप दे रहे हैं तो। इसमें जो है टॉपिक वाइज सब कुछ दिया गया है ताकि आप अपनी जो प्रिपरेशन चल रही है उसी के साथ में इसको सिंक कर सकें। So do check it out once, right. तो without wasting any further time we will move towards our news. तो शुरुआत करते हैं अपनी पहली न्यूज़ के साथ में। पहली न्यूज़ है जी हमारी कि हमारे नए राज्यपाल जो है उनको अपॉइंट किया गया, उनका नाम है शिव प्रताप शुक्ला। तो ये जो है सबसे पहले ये हमारे ट्वेंटी नाइन्थ गवर्नर बने। एंड अदर थिंग is कि इन्होंने जो अपनी प्लेज ली है, जो ओथ ली है, वो संस्कृत में ली है। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि इनको जो शपथ है वो कौन दिलवाता है। ये जो है आपने देखना है, जो पॉलिटी वाला पोर्शन है वो आप खुद करने वाले हैं। सो, जो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, एटलीस्ट सर्च तो करेंगे कि कौन जो है वो यहाँ पर शपथ देता है गवर्नर को। ये कहाँ के रहने वाले हैं तो ये हैं रुद्रपुर के, यूपी के रहने वाले, और अगेन जो है ये काफ़ी टाइम से पॉलिटिक्स में रहे हैं एंड अभी जो है फाइनली ये हिमाचल के यहाँ पर गवर्नर बन गए। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ है Padmashri doctor Guleria is Bilaspur AIIMS chief. तो यहाँ पर दो पर्सपेक्टिव्स हैं। सबसे पहला तो आ गया प्री कि पद्मश्री मिला है डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को जो कि बिलासपुर एम्स के चीफ बने हैं। दूसरा आ जाता है बिलासपुर एम्स कि हम लोग किस तरीके से अपना जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको डेवलप कर रहे हैं धीरे धीरे, ताकि जो इधर उधर जाते हैं या कोविड टाइम्स में स्पेसिफिकली देखा गया कि दिक्कत आई तो वो जो है वो यहाँ पर चली जाएगी। ठीक है, फिर आगे रणदीप गुलेरिया जी। तो सबसे पहली बात, ये पहले इंडियन हैं जिनको pulmonary and critical care medicine में डायरेक्टरेट ऑफ मेडिसिन मिला है और इनको पद्मश्री भी मिला है, इनको हिमाचल गौरव मिला है, बी सी रॉय अवार्ड मिला इनको 2014 में, स्वस्थ भारत अवार्ड भी इनको यहाँ पर मिला है। सो बहुत सारे अच्छा इनका काम है अपने जो भी ये एरिया है, मेडिसिन है, स्लीप डिसऑर्डर्स हैं, इनके ऊपर बहुत अच्छा इन्होंने काम किया है। एंड फाइनली जो है एम्स का चीफ भी इनको यहाँ पर बनाया गया, राइट। आगे बढ़ते हैं। कुल्लू के एक इंस्ट्रक्टर हैं जो कि international paragliding world cup championship का यहाँ पर पार्ट बने हैं और पार्टिसिपेट उन्होंने किया। तो 9 से 20 फरवरी तक international paragliding world cup championship हुई। कहाँ पर? तो थाईलैंड में, नोनखाई रीजन में। और इनका जो नाम है ये कुल्लू के रहने वाले हैं गिमनार सिंह। इनको भी अगेन बहुत सारे अवार्ड्स दिए गए हैं, इनको ब्रोंज मेडल भी मिला है एशियन पैराग्लाइडिंग चैंपियनशिप में। और इंडिया से अगर हम बात करें तो टोटल तीन लोग जो है वो जा रहे हैं। एक आपके लद्दाख की सोनम है और है अर्जुन राय फ्रॉम सिक्किम। हमें जो है कुल्लू का एटलीस्ट पता होना चाहिए, उनका नाम है गिमनार। आगे नेक्स्ट न्यूज़, दो बहुत ही रेयर बर्ड्स की स्पीशीज़ हैं जो रेणुका जी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में देखी गई। तो सबसे पहले रेणुका जी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है? सिरमौर में, माता रेणुका के नाम पर रखा गया है। साथ साथ में रेणुका जी का मंदिर, ये आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सारा हमें लेक वगैरह सब लोग जो है। तो यहाँ पर जो दो नई स्पीशीज दिखी वो है बैकाल टील और ऑरेंज बेलिड लीफ बर्ड। तो इसका मतलब क्या है? तो सबसे पहले ये बहुत ज़्यादा रेयर हैं, कम दिखती हैं और ये ना मार्शी एरियाज में रहना पसंद करती हैं। तो यहाँ पे आने का इसका मतलब क्या हुआ कि जो एनवायरनमेंट में चेंजेस आ रहे हैं, डिग्रेडेशन हो रहा है या क्लाइमेट चेंज की जो हम लोग बात कर रहे हैं, ये जितना भी आपका फ्लोरा और फौना है यानी कि बायोडाइवर्सिटी है, एनिमल्स हैं, जो प्लांट्स हैं, वो अडेप्ट कर रहे हैं। बेसिकली वो अपना एनवायरनमेंट जो है वो यहाँ पर चेंज कर रहे हैं, अपने हैबिटेट को चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो उसी बीच जो है हम देख रहे हैं कि रेणुका जी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ये यहाँ पर दो बर्ड्स देखे गए। एक तो ये है आपका बैकाल टील ब्रीड और फिर ये आ गई बहुत ही खूबसूरत ऑरेंज बेलीड लीफ बर्ड। ये हमें नॉर्थ ईस्ट इंडिया में देखने को मिलता है, लेकिन वहाँ से जो है यहाँ पर भी अभी इनको साइट है किया गया, राइट। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। कांगड़ा के एक पेंटर हैं जिन्होंने एग्जीबिशन लगाया जी जर्मनी में, फ्रैंकफर्ट सिटी में, जर्मनी में। अब क्या है, हम लोग इसमें पिछले कम से कम तीन चार महीने में क्या देख रहे हैं कि जो कांगड़ा पेंटिंग्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है। इनफैक्ट हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने भी जी ट्वेंटी में इसको यहाँ पर प्रमोट किया। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है कि कांगड़ा पेंटिंग सबसे पहले हमारे कल्चर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, ये धीरे धीरे जो है विलुप्त होती जा रही हैं। एक ऐसा वक्त था जब सबके घर पे एक कांगड़ा पेंटिंग हुआ करती थी और मिनिएचर पेंटिंग सिंस ये हैं तो जो आर्टिस्ट हैं उनको भी इसका बेनिफिट होता था। तो अभी क्या है, लोगों ने जो है पेंटिंग करना भी छोड़ दिया और जो है वक्त के साथ में ये जो है गुम भी यहाँ पर हो रही हैं, डाउनफॉल इसमें हमें देखने को मिल रहा है। तो इसी के लिए इस तरीके की वर्कशॉप्स हो गई या फिर जैसे प्रधानमंत्री है, हमारे सीएम हैं, बहुत सारे लोगों को लाइक बड़े प्लेटफॉर्म्स पे इसको गिफ्ट किया जा रहा है ताकि इस स्टाइल ऑफ पेंटिंग को जो है आगे बढ़ाया जाए, इसको हम लोग प्रिजर्व करके रख सकें। और ये जो पेंटर्स हैं, जैसे यही है मुकेश धीमान जी, तो ये यहाँ पर इस पे जो है आगे काम करते रहें और ये यहाँ पर प्रिजर्व इसको करें। ये आपके पढ़ने के लिए आपने पढ़ लेना है, बाकी वैसे यूजुअली मैंने आपको बता दिया। कांगड़ा पेंटिंग्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो राजा संसार चंद इसके बहुत ज़्यादा फ़ैन थे। और कहाँ से आया ये, तो गुलेर का ये यहाँ पर पार्ट बना आगे। इसमें कृष्ण जी जो हैं उनकी लीलाएं बहुत ज़्यादा जताई जाती हैं, कृष्ण गोविंदा ये वाली थीम्स के ऊपर यूजुअली जो है हमें देखने को मिलता है। इसमें ग्रीन के शेड्स यूज़ किए जाते हैं। और क्या देखते हैं हम लोग कि फेमिनिन फीचर्स को, जॉ लाइंस हो गई या विमेन फीचर्स जो हैं उनको बहुत खूबसूरत तरीके से इसमें बनाया जाता है, राइट। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आ गया जी कि 34 ईयर ओल्ड कुल्लू की रहने वाली रमा ठाकुर जो है उन्होंने माउंट किलीमंजारो को यहाँ पर स्केल किया एंड she जो है वो पहले स्टेट के ये बने। इन्होंने और भी बहुत सारी पीक्स को यहाँ पर कॉन्कर किया है, चाहे माउंट उनाम है, माउंट देओ टिब्बा है, तो इस तरीके से ये वाइस प्रेसिडेंट भी रही हैं हिमालयन विमेंस एडवेंचर की। तो कहाँ पर सबसे पहले ये हैं आपकी रमा ठाकुर, और माउंट किलीमंजारो कहाँ पर है, तो ये है तंजानिया में। और किसके लिए फेमस है ये? फेमस तो क्या कह सकते हैं, लाइक नोन है, अगर आपने पढ़ा होगा तो ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, वॉल्केनिक वॉल्केनिक एरप्शंस के लिए, राइट। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। हिमाचल प्रदेश का जो एचआरटीसी है, बेसिकली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है, वो नेशन का पूरी जो हमारी कंट्री है उसका पहला ऐसा डिपार्टमेंट बनेगा जो कि सारे के सारे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में स्विच करेगा। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए। सबसे पहले जो पहला इलेक्ट्रिक बस है वो कहाँ चली थी पूरे देश में, तो वो हिमाचल में चली थी। तो और हम लोग जो हैं गो ग्रीन की भी बात करते हैं कि हम एक ऑलरेडी जो है यहाँ पर हिमालयन स्टेट है, हमारे पास बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, तो हमें क्या करना है, प्रिजर्व करना है उसको। तो इसी के लिए हम लोग लेकर आए जो है आपकी इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी, जो बात करती है कि 2025 तक आते आते हमें हिमाचल को क्या बनाना है, इंडिया का पहला ग्रीन ग्रीन स्टेट या फिर एनर्जी स्टेट कह सकते हैं वो बनाना है। यानी कि जो मैक्सिमम आपके जो व्हीकल्स हैं, अभी जितनी भी परसेंटेज चल रही है उसको मैक्सिमम को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करना है। तो अब सारे लोग एकदम से नहीं आएंगे, इसी के लिए पहला जो स्टेप है वो गवर्नमेंट ले रही है कि जो हिमाचल प्रदेश का स्टेट ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है उसको पहले जो है इलेक्ट्रिक यहाँ पर किया जाए, फिर धीरे धीरे जो लोगों है, लोग हैं उनका शिफ्ट भी हमें देखने को मिलेगा, right. Next we have India की पहली हाइड्रोजन ट्रेन जो है वो शिमला कालका रेल लाइन में चलने वाली है by the end of the year. तो यहाँ पर ये आपका अगर होगा ज़्यादा ज़्यादा प्री का फैक्ट बन जाएगा कि देश में सबसे पहली हाइड्रोजन ट्रेन जो है वो कहाँ पर चलाई जाएगी, शिमला कालका में। पर अब ये बनी नहीं है, आने वाले टाइम में पैसा जो है वो सेंक्शन हो चुका है, लेकिन अभी जो है by the end of the year की ये यहाँ पर बन जाएगी। हाइड्रोजन पावर्ड जितनी भी चीज़ें हैं या स्पेसिफिकली आपके व्हीकल्स हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि this will be the future.
हम लोग बात करते हैं ना ग्रीन हाइड्रोजन को यूज़ करना है, हाइड्रोजन पावर्ड व्हीकल्स को यहाँ पर करना है, तो ये जो है ये फ्यूचर है आपका, ग्रीन फ्यूल है, जीरो कार्बन एमिशन है। सो आने वाले टाइम में this will be the game changer. And Himachal जो है वो याद रखेगा, क्योंकि पहली जो है हमने जैसे पहली इलेक्ट्रिक बस जो है कहाँ चलाई, हिमाचल में चलाई, वैसे ही हम लोग पहली जो आपकी हाइड्रोजन ट्रेन है वो भी हिमाचल में चलाएंगे। नेक्स्ट है हमारी न्यूज़। नेक्स्ट थी जो आपका यूनियन बजट आया, उसमें एक स्कीम है जिसका नाम है आपका मार्केट इंटरवेंशन स्कीम। इसमें जो है एलोकेशन कम की गई है बेसिकली। तो समझना है इसको सबसे पहले तो क्या है, ऐसी बहुत सारी हॉर्टिकल्चरल आइटम्स हैं, एग्रीकल्चरल आइटम्स हैं जो कि पेरिशेबल है, बहुत जल्दी खराब हो जाती है। तो क्या है, उनके ऊपर मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं दिया जाता। जैसे हम लोग और ग्रेन्स के ऊपर मिनिमम सपोर्ट प्राइस देते हैं ना कि अगर और कोई नहीं खरीदेगा तो गवर्नमेंट खरीद लेगी, तो उसी तरह के उसी तरीके से जो मार्केट इंटरवेंशन स्कीम है इसमें ये पेरिशेबल आइटम जो है वो खरीदी जाती है। जो सेंटर की आपका हमने देखा कि बजट आया तो उसमें इसमें ज़्यादा पैसा नहीं रखा गया, इनफैक्ट इसका मेंशन भी नहीं किया गया, जिससे जो एप्पल ग्रोअर्स हैं उनको थ्रेटेंड फील हुआ है। अब क्या है, एप्पल्स के क्वालिटी रहती है, ए बी सी ग्रेड रहता है, जो सी ग्रेड का एप्पल है वो बेसिकली पूरा का पूरा स्टॉक जो है इसमें एच पी एम सी हो गया या ये जो आपका मिनिमम मिनिमम तो नहीं, मार्केट इंटरवेंशन स्कीम है, इसके अंतर्गत जाता है। तो जो आपके एप्पल ग्रोअर्स हैं उनको जो भी है थ्रेटेंड फील हुआ, या फिर हमारे सीएम जो है उन्होंने भी यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं। पॉइंट क्या है, पॉइंट हमें जो पढ़ना है एग्जाम के लिए पढ़ना है, पॉलिटिक्स अपार्ट, पॉलिटिक्स अपार्ट कि जो एप्पल ग्रोअर्स हैं उनके लिए किस तरीके से इसका बेनिफिट होगा। हिमाचल में एटी फाइव परसेंट जो है फ्रूट प्रोडक्शन उसमें से एप्पल होता है, वेरस जितना लगता है उसमें से जितना एरिया में हम लोग फ्रूट लगाते हैं उसका फोर्टी फाइव परसेंट के पास में जो है वो एप्पल उगाया जाता है। तो हमारी इकोनॉमी एप्पल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डिपेंड करती है, है ना। तो उसी के लिए ये जो है यहाँ पर हमें देखने को मिला। नेक्स्ट आ गया state to made fruit hub. News है, ये मैंने ऑलरेडी कवर किया हुआ है सब कुछ, जैसे एचपी शिवा प्रोजेक्ट हो गया। ये क्या बात करता है, ये बात करता है कि किस तरीके से हम लोग Himachal Pradesh का जो शिवालिक्स वाला एरिया है वहाँ पर सिट्रस फ्रूट्स जो हैं उगा सकते हैं। जैसे ऊपर वाली बेल्ट हमने एप्पल बेल्ट लगा के रखी है ना, तो नीचे हम लोग जो है ऑरेंजेस, मैंगोज या फिर आपके लिच्ची, पोमोग्रेनेट, इसकी बेल्ट बना सकते हैं। सो उसके ऊपर काम कर रहा है। तो जो मिनिस्टर है उन्होंने यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया है। मैंने इसके ऊपर अलग से video किया हुआ है, वैसे तो ये करंट अफेयर्स का है लेकिन इसमें आपका सब कुछ कवर हो जाएगा। एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स डिस्कस किए फिर हमने कि एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर क्या एडवांसमेंट है, क्या क्या नई चीज़ें हम लोग उगा रहे हैं। तो ये जो है video आप ज़रूर देखिएगा, ये आपको पूरी क्लैरिटी दे देगी एटलीस्ट इस वाले टॉपिक के ऊपर कि किस तरीके से हिमाचल की इकोनॉमी एग्रीकल्चर के, सिर्फ एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड नहीं करती, हॉर्टिकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है और एलाइड सेक्टर्स, फिशरी है, बी कल्चर है, फ्लारिकल्चर है, इस तरीके से, राइट।
नेक्स्ट है जी हमारा administration to promote chamomile flower and black tulsi cultivation in Kangra district. तो अगर आप करंट अफेयर्स काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता है कि धर्मशाला में एक पायलट प्रोजेक्ट चलाया गया। कौन से? पड्डर विलेज में। इसका प्रोनाउंसिएशन खराब हो तो आप बताना ज़रूर कि क्या है, बोलते हैं। तो इस विलेज में जो है ये शुरू किया गया और मनरेगा मनरेगा के अंतर्गत क्या बोला कि एक पायलट प्रोजेक्ट थी जो कैमोमील फ्लावर है ये उगाया गया। ये बहुत सारी जगह वैसे यूज़ होता है, बट यूजुअली आपने टी इसकी सुना होगा। थोड़ा फ्लेवर तो क्यों बताऊँ मैं, पर थोड़ा को, कोकोनट या ऑयली सा इसका फ्लेवर होता है, बहुत अच्छी होती है, हेल्थ बेनिफिट्स बहुत सारे होते हैं। तो इसको जो है यहाँ पर उगाया गया। तो ये पहले पायलट प्रोजेक्ट था, अभी इसको हम लोग प्रमोट करने वाले हैं। मनरेगा में तो प्लांट्स भी दिए जाते हैं, बाकी सब कुछ भी हेल्प जो है वहाँ पर दी जाती है। अभी फार्मर्स को ये यहाँ पर ऑल्टरनेटिव दिया जाएगा कि जो भी आप उगा रहे हैं उसके साथ में ये वाली फार्मिंग कर सकते हैं। एडिशन इसमें ब्लैक तुलसी। ब्लैक तुलसी को हम लोग क्या कहते हैं, सुना होगा अगर आपने कभी, मैंने तो अपनी मम्मी से सुना है कि इसको बोलते हैं कृष्णा तुलसी भी इसको कहा जाता है। और जब इसको शायद नवरात्रि के पास में बीजते हैं तो ये वाली लगे तो इसको काउंट नहीं करते, ये वाली की वो वाली तुलसी नहीं है, तो कृष्णा तुलसी जो इसको अलग से लगाते हैं। तो ये जो है इसके भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, मेडिसिनल इसकी प्रॉपर्टीज़ कुछ कुछ हैं जिनको यूज़ किया जा सकता है। और कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में इसके कल्टीवेशन को भी अभी क्या किया जा रहा है, यहाँ पर प्रमोट किया जा रहा है। तो अगेन ये आपने ऐड कर लेना है, ये भी आप पढ़ सकते हो कि किस तरीके से आगे इसमें इम्प्लीमेंटेशन रहेगा। नेक्स्ट है हमारा horticultural project in boon for farmers. Again we are talking about the same thing only. तो मैं आपको हल्का रिव्यू देती हूँ सबसे पहले कि हिमाचल में क्या है। हिमाचल में हमें चार एग्रो क्लाइमेटिक जोन देखने को मिलते हैं। अगर आप पहले से देख रहे हो तो यू ऑलरेडी नो दिस, अगर नए हैं तो ध्यान से सुनिएगा। तो हिमाचल में क्या है कि यहाँ से ना डिफरेंट डिफरेंट रेंजेस जाती है, जैसे शिवालिक्स गए, धौलाधार है, यहाँ से पीर पंजाल, ग्रेट हिमालयन रेंज और ऐसे ट्रांस हिमालयस है ना। तो यहाँ से जब हम लोग साउथ से नॉर्थ की तरफ जाते हैं तो हाइट जो है वो इंक्रीज होती जाती है, ऑल्टीट्यूड इंक्रीज होता है। ऑल्टीट्यूड इंक्रीज होता है तो टेम्परेचर, क्लाइमेट, ये सारी चीज़ें भी चेंज होती है, जिसकी वजह से हिमाचल में चार एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स बने, यानी कि इनमें डिफरेंट तरीके का एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर किया जा सकता है। पहला आ गया जी आपका ये, जिसको हम कहते हैं, आ, इसको हम लोग शिवालिक्स भी कहते हैं, लो हिल्स कहते हैं, सब ट्रॉपिकल भी कहते हैं। फिर आ गया ये वाला जो आपका डार्कर ग्रीन है, बहुत अच्छा, यहाँ पर बहुत अच्छी बारिश होती है, इसको हम लोग मिड हिल्स कहते हैं और बहुत ही फर्टाइल एरिया है। नेक्स्ट आ गया the golden one. Golden one क्या है? ये है temperate dry, temperate wet area, temperate wet, and the last one is temperate dry, क्योंकि ये आपका लाहौल स्पीति में डेजर्ट या बहुत ज़्यादा जहाँ पे ग्लेशियर्स हैं, बहुत सारी अगेन हमें स्नोफॉल देखने को मिलती है, तो ये है। तो इन चारों चीज़, चारों जोन्स में अलग अलग चीज़ें उगाई जाती हैं। अब मैक्सिमम जो भी हम एप्पल बेल्ट देखते हैं वो ये वाली है।
यूजुअली या कुल्लू को भी ले लेते हैं थोड़ा सा, इस तरीके से ये जो है ये आपकी एप्पल बेल्ट है। लेकिन ये जो ये वाले जगह हैं इनमें अभी पोटेंशियल जो है वो एक्सप्लोर नहीं किया गया है और यहाँ पर टेम्परेचर्स थोड़े हाई रहते हैं, जो एग्रीकल्चर है वो डिफरेंट तरीके का है, तो इसी के लिए यहाँ डिफरेंट स्ट्रैटेजी से फ्रूट्स जो है उगाए जाएँ। ये हॉर्टिकल्चरल प्रोजेक्ट की यहाँ पर बात करते हैं कि जो फार्मर्स हैं वो अपने जो मेजर क्रॉप है सिर्फ उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना है, जो फ्रूट्स हैं उनको किस तरीके से स्विच करना है वो उनकी जो है यहाँ पर पूरी इकोनॉमी को बेसिकली चेंज कर सकता है। तो यही एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स के बेसिस के ऊपर ये है, ठीक है। और फिर एज आई टोल्ड यू कि Himachal Pradesh sub tropical horticulture irrigation programme, value addition programme, जिसको हम लोग शिवा प्रोजेक्ट भी कहते हैं, मेंस में चाहे वो एच एस का मेंस हो, एलाइड का मेंस हो, एन टी का मेंस हो, डायरेक्टली पूछ लिया जाता है write a short note on Shiva project, क्या है ये, क्या इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं, किस चीज़ के बारे में ये बात करता है। और स्पेसिफिकली ऐसे एरियाज़ में, क्योंकि हम लोग इसको uh, शिवालिक्स में सिट्रस फ्रूट्स लगाना चाहते हैं, बारिश वहाँ पर जो है हम लोग ये जितना भी मैनेज करते हैं ना, ये सारा का सारा रेन फेड के बेसिस पे होता है। यानी कि हिमाचल में इरिगेशन का थोड़ा कम फंड है, जैसे पंजाब में बहुत बड़े लेवल पे इरिगेशन की जाती है, लेकिन यहाँ पर अभी भी इस रिपोर्ट में तो 75 लिखा था, लेकिन अगर हम लोग इकोनॉमिक सर्वे की माने तो 85% जो है वो अभी भी रेन फेड एरिया है। तो उसके अकॉर्डिंग हमें किस तरीके से फ्रूट्स को शिफ्ट करना है, कौन-कौन से फ्रूट क्रॉप्स लगाने हैं, तो उसी के ऊपर जो है फार्मर्स अपनी इकोनॉमी को चेंज कर सकते हैं और उनको फ़ायदा हो सकता है। ठीक है जी, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आ गया quake prone rules violated high rise come in McLeodganj. तो ये जो है न्यूज़ में इसलिए भी है क्योंकि टर्की में हम लोगों ने देखा बहुत सारे लोग मर गए, सीरिया में बहुत बहुत सारे क्या थोड़े थोड़े शिफ्ट पे अर्थक्वेक्स आते रहे हायर मैग्नीट्यूड्स पे। तो ये जो है ये बेसिकली बात कर रहा है कि जो हिमालयाज है ना वो बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल है, अनस्टेबल भी है और यहाँ पर बहुत लंबे टाइम से कोई भी अर्थक्वेक देखने को नहीं मिला है। लास्ट टाइम जो है वो 97 में आया था और वो भी सुंदरनगर में आया था, थोड़ा सा आया था। जो मेजर हम लोग देखते हैं वो 1905 का था, 7.8 रिक्टर स्केल का, कहाँ पर आपका कांगड़ा में। अगर आपको याद हो इसमें एक टेम्पल जो है वो तहस नहस हो गया था जिसके ऊपर सवाल पूछा जाता है, तो वो कौन सा टेम्पल है? Which temple of Kangra was destroyed in the earthquake of 1905? ये आपका आज का क्वेश्चन है। और दूसरी बात जो है, हम लोग सिंस हम लोग जानते हैं Himalayas are young, they are still rising, तो यहाँ पे आपके सिस्मिक जोन्स जो हैं वो बने हुए हैं। ये हम लोग इस के ऊपर फोकस करना चाहते हैं कि जितने भी, जैसे शिमला हो गया, मैक्लोडगंज है, आस पे आसपास धर्मकोट हो गया, भगसुनाग है, ये जो मेजर मेजर टाउन्स हैं ना, इनमें बहुत ज़्यादा क्लस्टर्स बन गए हैं, बहुत ज़्यादा कंजेशन हो चुका है। हिमाचल जो है जोन फोर में आता है, जो लाइट रेड है ये जोन फोर है and this one is zone five, यानी कि यहाँ पर there is a high chance of seismic activity, high chances of earthquake.
तो हमें जो टाउन प्लानिंग है उसको चेंज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये आपका नेचुरल डिजास्टर में भी हम लोग इसको ऐड कर सकते हैं, मेंस का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। एंड स्पेसिफिकली अब जब हम लोग जोशीमठ देख रहे हैं, जब हम लोग सीरिया, ये टर्की में जितने भी आपके अर्थक्वेक्स आ रहे हैं इनको देख रहे हैं, तो this might be the high time. यहाँ पे मैक्लोडगंज की बात करें तो सात स्टोरी की बिल्डिंग्स बनाई हुई हैं। तो जब ये कुछ भी इस तरीके की, भगवान ना करे अगर कुछ ऐसा होता है तो क्या होगा, ये टाउन्स के टाउन्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। So that is what is worried. और जो गवर्नमेंट है उसको यहाँ पर आगे आके स्टेप लेने की ज़रूरत है कि किस तरीके से इन हायर ऑल्टीट्यूड एरियाज़ में टाउन प्लानिंग करने की ज़रूरत है। ठीक है, ये जो है ये आपके पढ़ने के लिए है, मेजर uh, यहाँ पर चीज़ें लिखी हुई हैं, so do check. So next news है हमारी, हिमाचल का पहला सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो है वो मनाली में कंस्ट्रक्ट किया गया, इको फ्रेंडली। तो this is amazing, first of all ये बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि हिमालयाज़ में अगर हम लोग बात करते हैं वेस्ट मैनेजमेंट का, तो उसके ऊपर हम बहुत सारी न्यूज़ ऐसी देखेंगे कि जो आ, हम देखते हैं अर्बन लोकल बॉडीज़ वहाँ पर फेल कर रही हैं। तो मनाली में ये जो कंस्ट्रक्ट किया है ना, ये आगे जो है इसको रेप्लिकेट करके और जगह भी यूज़ किया जा सकता है। ये आपका अगेन मेंस का पार्ट आता है जिसमें हम लोग बात करते हैं वेस्ट मैनेजमेंट की बाय the urban local bodies. ये अच्छा है, आगे और न्यूज़ दिखाती हूँ, जैसे कि ये आ गया मन कसौली जो है वो डंपिंग ग्राउंड्स यहाँ पर बने हुए हैं, विच इज़ वेरी सैड. तो टूरिज्म, सिंस टूरिज्म के ऊपर सात प्रतिशत हमारा जीडीपी जो है वो टूरिज्म से आता है, तो अब साथ में उसके साथ में ये उसकी कॉन्सिक्वेंसीज है, तो इसको जो है मैनेज करने के लिए बैलेंस यहाँ पर करना पड़ेगा। एनवायरनमेंट, पिछले हफ्ते पिछले महीने मैंने आपको बताया था कि जो आपका डिपार्टमेंट है एनवायरनमेंट एंड साइंस टेक्नोलॉजी का, उन्होंने सैटेलाइट से जोन्स देखे और देखा कि कितने सारे जो हैं ये वेस्ट के डंपिंग ग्राउंड्स यहाँ पर बने हुए हैं, जिन पे आगे जो है खाली करने के लिए जो है गाइडलाइंस यहाँ पर दी गई हैं। तो इस तरीके का जो हमने पीछे देखा ना eco friendly sewage treatment plant, इस तरीके का प्लांट जो है वो यहाँ पर अभी एक एक जगह जो है धीरे धीरे इंस्टॉल किया जा सकता है। It's gonna be very helpful in waste management. इसी तरीके से बैजनाथ में अगर हम लोग देखते हैं तो बिनवा रिवर जो है वहाँ पर इस तरीके के डंपिंग ग्राउंड्स बने हुए हैं। प्रॉब्लम ये है कि ये जो पानी है ये पीने के लिए भी यूज़ होता है, so which becomes very problematic since आगे जो है ये डिजीज़ लेकर आएगा, डिजीज़ से क्या होगा, हेल्थ सेक्टर जो है वहाँ पर प्रेशर बढ़ेगा। सो इस तरीके से ये सारी चीज़ें कनेक्टेड होती हैं बेसिकली। प्री फैक्ट, बिनवा रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? तो ये है आपकी ब्यास रिवर की ट्रिब्यूटरी, राइट। नेक्स्ट न्यूज़ है जी हमारी diclofenac threat to seven vulture species. तो जैसा हम लोग जानते हैं, ये तो बहुत पुरानी बात है कि हिमाचल में, हिमाचल में नहीं इंडिया में जो है वल्चर्स गायब होने शुरू हो गए थे, थ्रेट थ्रेटन थे। बहुत सारी अफवाहें भी उड़ी कि जो अमेरिकन हैं वो पता नहीं हेलीकॉप्टर में भर के लेके जा रहे हैं, प्लेन्स में भर के लेके जा रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं था। था क्या कि जो डाइक्लोफिनैक है उसकी पॉइजनिंग के थ्रू जो है ये एकदम एक्सटिंक्ट होने की कगार पे पहुंच गए थे, तो 2006 में इसको यहाँ पर बैन किया गया। तो अभी क्या है, ये न्यूज़ किस बारे में है कि बहुत सारी स्पीशीज़ जो है वो तो आप पढ़ ही सकते हो यहाँ पर किस तरीके से वो इंडेंजर्ड है and they are still at the risk of extinction. पर ये बात करता है कि डाइक्लोफिनैक तो ठीक है, लेकिन इसके और भी बहुत सारे सब्सटीट्यूट्स हैं जो यूज़ किए जाते हैं। एस्लोफिनैक है, दो तीन और हैं, तो बेसिकली उनसे भी तो सेम तरीके की पॉइजनिंग यहाँ पर हो रही है, वो भी एक थ्रेट है। उनको मैनेज करने के लिए कोई भी गाइडलाइंस नहीं है, उनको किस तरीके से मैनेज किया जाए उसके ऊपर गवर्नमेंट को जो है सवाल उठाने की ज़रूरत है या मैनेज करने की यहाँ पर ज़रूरत है। तो ताकि वल्चर, सिंस हिमाचल में हमारा ऑलरेडी एक वल्चर प्रोग्राम चल रहा था कांगड़ा में, वो अच्छा चला, तो अभी उसको जो है एक किन्नौर और लाहौल स्पीति, इन दो डिस्ट्रिक्ट्स को छोड़ के बाकी सब डिस्ट्रिक्ट्स में इंप्लीमेंट किया गया है ताकि ये जो वल्चर है इनकी पॉपुलेशन बढ़ सके। They are the balance of environment, so उनका जो पॉपुलेशन अब बढ़ रहा है, सो इस तरीके के ये जो एस्लोफेनाक, डाइक्लोफेनाक जो भी उनको पॉइजनिंग यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं उसके ऊपर स्टेट को ध्यान देने की ज़रूरत है, राइट। नेक्स्ट है इंटरेस्टिंग न्यूज़ और बहुत ही सुंदर डक। तो ये है कि पोंग डैम रिजर्वॉयर जो है एज we know वहाँ पर बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं फ्रॉम मिडिल ईस्ट हम लोग कह सकते हैं, जो भी आपके कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, यहाँ से बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ पर आते हैं। इसमें जो है हमें इंक्रीज देखने को मिला है, पिछले साल जितने आए थे उससे काफ़ी ज़्यादा इस बार है। एंड स्पेसिफिकली हम लोग बात कर सकते हैं लॉन्ग टेल डक की, बहुत ही क्यूट है ये फर्स्ट ऑफ ऑल ज़्यादा क्यूट है, है ना। और फिर जो है लॉन्ग टेल डक जो है ये भी हमें स्पॉट देखने को मिली। तो this is the first time जो वो दिखी है। अगेन मतलब क्या है इनका, मतलब वही है कि जो एनवायरनमेंट है उसमें चेंजेस आ रहे हैं और जो आपका ये आपके एनिमल्स हैं ये भी इसको अडेप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका जो हैबिटेट है वो वहाँ पर चेंज हो रहा है, राइट। पोंग डैम एक रामसार साइट भी है एज we know, तो जो है ये है। नेक्स्ट आ गया Govind Sagar lake to be new destination of migratory birds. जब भी कोई जगह माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए नई डेस्टिनेशन बनती है ना, तो गवर्नमेंट बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे करती है, जैसे कि जैसे आपका ये ही है पोंग डैम का रिजर्वॉयर है, यहाँ पे जो आपकी फार्मिंग है वो अलाउड नहीं है, तो लोग, मैंने आपको पिछले टाइम भी बताया था कि लोग जो है छुप छुप के जाते थे वहाँ पर उसको बीजने के लिए, अपनी आ, उसको जो लैंड है उसको बीजने के लिए, जबकि वो इलीगल है, तो वहाँ पर ड्रोन्स रखे गए थे उसको सर्वेलेंस के लिए। तो सेम वे अभी गोविंद सागर लेक में भी माइग्रेटरी बर्ड्स देखने को मिल रहे हैं। वहाँ पर पहला बर्ड सेंसस जो है वो भी किया गया लेक के किनारे। तो देखा जा रहा है कि ये अगेन बहुत सारी स्पीशीज़ हैं, डिफरेंट डिफरेंट माइग्रेटरी बर्ड्स हैं, तो उनको किस तरीके से मैनेज किया जाए, उस एरिया को, इनके हैबिटेट को किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाएगा, उसके ऊपर अभी जो है गवर्नमेंट कुछ कुछ स्टेप्स लेने वाली है, लेकिन it's gonna be the new destination.
कौन कौन से बर्ड्स हैं? तो ये आपका यूरेशियन विगन है, this one is the black wing stilt and this one is just a duck, maybe a spot bill duck और अ रडी शेल डक, ये आप चेक कर लेना, ठीक है। तो ये जो है आपके पढ़ने के लिए, इसको आपने एक बार देख लेना है कि कहाँ कहाँ से बर्ड्स आते हैं। जैसे मिडिल ईस्ट से तो आपके पौंग डैम में आते हैं, अगर हम लोग गोविंद सागर लेक की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर नॉर्थ अमेरिका, ऑस्ट्रिया, म्यांमार, बहुत दूर दूर से ये जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं ये माइग्रेट करते हैं। नेक्स्ट आ गया हमारा 35% wetlands lost in past 50 years. ये आपने अपने मेन न्यूज़ में भी पढ़ा होगा, हिमाचल में भी पढ़ लीजिए कि वर्ल्ड वेटलैंड डे होता है 2 फरवरी को, और इस बार उसका जो थीम था it was it's time to for wetland restoration. तो इसमें देखा गया कि ये जो हम लोग जितने स्पीड से फॉरेस्ट को ख़त्म कर रहे हैं ना, उससे ज़्यादा स्पीड से हम लोग वेटलैंड्स को ख़त्म कर रहे हैं। Wetlands are very important for our ecosystem. और उसमें हमने क्या देखा कि 35 पिछले 50 साल में 35% नेचुरल वेटलैंड जो हैं वो गायब हो चुके हैं, और आने वाले टाइम में ये जो डिग्रेशन है ये काफ़ी ज़्यादा स्पीड में चल रही है। It's 3 times faster than the forest. हम लोग फॉरेस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं ना, तो it's 3 times more faster than the forest. Next news आ गया हमारा railway station in Kangra to be developed. अभी क्या है, हिमाचल में हम लोग कांगड़ा की अगर बात करते हैं तो ब्रिटिश एरा का ही नैरो गॉज रेलवे लाइन है जो कि पठानकोट से यहाँ पर जोगिंदर नगर चलता है, उसी को डेवलप और किया जाएगा। जब करेंगे तो और पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए बस इतना है कि उसको डेवलप कर रहे हैं, अभी तक वो ब्रिटिश एरा से ही चलता आ रहा है। नेक्स्ट आ गया प्रोजेक्ट है, टूरिज्म का एक प्रोजेक्ट है which was funded by Asian Development Bank. वो जो है बिल्कुल यहाँ पर यूज़ नहीं किया गया, बेसिकली इस न्यूज़ में बात की गई। ये इस तरीके के जो वेस्ट खर्चे हैं वो भी यहाँ पर इसको भी नोटिस किया जा रहा है। तो बहुत साल हो गए, कितने साल हो गए, 2012 से 17 में फंड बनाकर इस तरीके के हट्स जो हैं कांगड़ा में बनाए गए थे, जो कि एक रात के लिए भी, एक दिन के लिए भी यहाँ पर ऑक्यूपाई नहीं किए गए हैं। तो टूरिज्म डिपार्टमेंट जो है उसको बेसिकली देखने के लिए आ, कहा गया है कि इसमें हर एक फैसिलिटीज़ हैं, इस तरीके के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चलते हैं, स्कीम्स बहुत सारी है, लेकिन उनका इम्प्लीमेंटेशन है वो भी तो आगे देखना है। तो उसी तरीके से टूरिज्म के लिए हमारे पास डेस्टिनेशंस तो हैं, लेकिन उसको किस तरीके से मैनेज करना है वो यहाँ पर टूरिज्म डिपार्टमेंट को देखने की ज़रूरत है। स्पेसिफिकली कोविड के बाद जब उसने रिवाइव नहीं किया है, हिमाचल का जो टूरिज्म का डिपार्टमेंट है वो अच्छे तरीके से रिवाइव नहीं हुआ है, उसके ऊपर यहाँ पर ये न्यूज़ आपकी आई थी। नेक्स्ट आ गया हमारा हिमाचल और Goa to promote to promote the tourism. मेरे हिसाब से वियर्ड है न्यूज़ क्योंकि Goa Himachal different kind of tourist and everything, but anyways ये बेसिकली बात कर रही है कि गोवा में भी बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं, हिमाचल में भी आते हैं, तो किस तरीके से वो आपस में जितनी भी उनकी आई डोंट नो टेक्नोलॉजी है या अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसको यहाँ पर ये शेयर करेंगे।
Next news is very interesting news. ये है कल को अगर आप अफसर बन जाते हैं तो ये ऑफिसर जो है जहाँ पर उनकी पोस्टिंग है वहाँ पर कोई भी प्रॉपर्टी नहीं ले सकते, can not buy any kind of property, अपने नाम पे नहीं, अपने घर वालों के नाम पे नहीं, अपनी बीवी बच्चों के नाम पे नहीं, किसी पे नहीं। This is basically to control the, to check the abuse of power and corruption जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल में uh, है, ये सबके ऊपर अप्लाई होगा। अगर आप डीसी बनते हैं, नायब तहसीलदार बनते हैं, एसडीएम बनते हैं, आप जो है जहाँ पर भी आपकी पोस्टिंग है आप वहाँ पर लैंड नहीं ले सकते हो, कोई भी प्रॉपर्टी इनफैक्ट जो है आप नहीं ले सकते हो अपने या अपने बच्चों के नाम पे, ठीक है। नेक्स्ट आ गया जी एक स्कीम है जिसका नाम है अमृत भारत स्टेशन। अमृत भारत स्टेशन क्या बात करती है? ये बात करती है कि जैसे हम हमारे एयरपोर्ट्स हैं ना, बहुत ही डेवलप दिखते हैं, बहुत अच्छे वॉशरूम्स हैं, अच्छे से आ, सब कुछ साफ़ सुथरा रहता है, वैसे ही हम लोग ने अपने रेलवेज़ को भी बनाना है, उतना ही अच्छा बनाना है। आपने कभी एयरपोर्ट पे तो नहीं देखा होगा किसी ने पान थूक के रखा होगा, नहीं, लेकिन रेलवेज़ पे बड़ा नॉर्मल है। सो उसी चीज़ को जो है ये बात कर रहा है कि नॉर्मल बेसिक चीज़ें लेकर आनी है रेलवेज़ में, इनको जो है डेवलप करना है, उसके लिए एक मास्टर प्लान बनाया गया है to provide the basic facilities. Next last news है आज की हमारी कि एक होम स्टे है चंबा का, वेरी इंटरेस्टिंग, नाम बहुत अच्छा है, not on map H two O house, ये है आपका। तो ये इसको यहाँ पर सस्टेनेबल अकोमोडेशन के लिए अवार्ड दिया गया है। ग्रेटर नोएडा में एक यहाँ पर प्रोग्राम हुआ टूरिज्म के लिए, South Asia travel and tourism exchange programme. इसी में चंबा के इस होम स्टे को क्या दिया गया, sustainable accommodation of year award. यानी कि ये होम स्टे जो है जितनी भी चीज़ें हैं वो सस्टेनेबल यूज़ कर रहा है, एनवायरनमेंट को भी प्रिजर्व कर रहा है और रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज को यूज़ करके जो कार्बन एमिशन है या वेस्ट का प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा कम है। ये 150 साल पुरानी हेरिटेज प्रॉपर्टी है चमीनू विलेज की, चंबा की। So not on map H two O house, that is. So that is it for today. I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, ये आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प करेगा। Keep studying and I wish you all the best. Thank you.